बिहार शरीफ सोहर सराय हॉल्ट के पास सुबह सारहे नौ बजे जनता की सुरक्षा करने वाले पुलीस कर्मी आपस में ही भिड़ते दिखें जगड़े का कारण वसूली के पैसो में लेन देन की बात बताई जा रही है ये दोनों ही पुलीस कर्मी 112 नमबर पुलीस वाहन पर ड्यूटी करते हैं विवार अचानक हुआ और पुलीस कर्मी आपस में ही भिड़ गए इस दोरान वहां मौजूद लोगों ने घटना की वीडियो अपने कैमरे में रिकॉर्ड कर दी और अब यह वीडियो तेजी से वाइरल हो रहा है इसके बाद पुलीस महकमा में हर कंप का माहौल है इस संबंध में दोनों जवानों ने कुछ भी बताने से परहेच किया है वहीं इस बीच नालंदा पुलीस अधिक्षक अशोक मिश्रा ने सोचल मीडिया के माध्यम से दो वीडियो के आधार पर संग्यान लेते वे दोनों जवानों को जिला पुलीस के इंद्रों वापस कर दिया है और पुरे मामले की जाचका भी आदेश दिया है विश्वास वही रफदार नहीं